अगर आप हिंदुस्तान के एक बिरोजगार युवा हैं या आप भी ऐसे वेक्तियों में से हेक हैं जो लगातार नौखनियों पर फॉर्म तो भर रहे हैं लेकिन नौखनियों के एक्जाम नहीं हो पा रहे हैं तो आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए यहां मैं आप 65% से ज़्यादा आबादी भारत में 35 साल से कम लोगों की है लेकिन हमारे तत्थ हो गया रहा है हमारे साथ क्या हो रहा है हमारे तत्थ खिलवार हो रहा है और ये खिलवार क्या है और अगर आप यह जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखेगा रोज काम करने वाले लोग हैं और रोज काम करने के साथ साथ एक उमीद बनाये रखते हैं कि हमें भी एक सरकारी नौकरी मिल सकती है और उस उमीद का किस तरीके से गला घूटा जाता है सिस्टम के दोरा उसके बारे में हम लोग यहां पर बात्चित करेंगे पहले मैं कुछ आखड़े आपके सामने रखना चाता हूँ और फिर उसके बाद हम लोग अपनी बात को कंटिनू करेंगे आखड़े कुछ इस तरीके से हैं कि RRB NTPC का फॉर्म आता है कब आता है मैं आपको डेट मेंसन करता हूँ यह फॉर्म आया था एक मार्च को 31 मार्च इसकी लाज़ डेट थी भरने की 35,000 के आखड़ पास वेकेंसी थी इसके बाद एक दूसरा फॉर्म आता है 12 मार्च को और 12 अप्रेल थी उसकी लाज़ डेट बरने की वो थी RRB Group D जिसे ग्रेट डी भी कहा जाता है इसमें एक लाख से उपर वेकेंसी थी हम सभी के सपनों में एक जान आती है कि चलो ठीक है बढ़िया है रेलवे में नौकरी करेंगे अच्छी नौकरी मिलेगी लेकिन उसके बाद फिर सुरू होता है खेल किस तरीके से सुरू होता है कि एक करोण से जादा लोग मैं एक्जेक डेटा दे रहा हूँ आपको मैं अभी एक्जेक डेटा देता हूँ आपको एक करोन से ज़ादा लोग RRB NDPC का फॉरम बरते हैं और एक करोन से ज़ादा लोग Group D का भी फॉरम बर देते हैं। अगर आप देखें तो 1,26,38,885 लोगोंने NDPC का फॉरम बरा हुआ है और 1,15,46,248 लोगोंने आपका Group D का फॉरम बरा हुआ है। और अगर हम इस आखड़े को और आगे लेके जाएं दोस्तों, तो ये आखड़े और भी ज़्यादा चौकाने वाले हैं, कि अगर आप टोटल फॉर्म भरने जाने की संख्या देखें, तो ये इतनी बड़ी संख्या है, कि 2 करोण 41,098,133 लोगों ने फॉर्म भरा है, जारत में 10 करोण लोग बेरोजगार है, जो किसी न किसी तरह की बेरोजगारी से ग्रहत है, जिनकी डेली की इंकम 200 रुपे भी नहीं है, जी हाँ, जो महीने में 6000 रुपे भी नहीं कमा सकते हैं, आची डेट में 80 रुपे पेट्रोल हो गया, और सबसे बड़ी बात है कि मार 500 रुपे लिए थे, कितने लिए थे 500 रुपे, ग्रूप D के लिए भी 500 और NDP PC के लिए भी 500, अगर मैं मालने ता हूँ, सारे जनर्ल लोगों ने भरा होगा, तो ये मैक्सिमम इमाउन पहुंकता है बारा सो करोन रुपे, एक हजार दो सो करोन रुपे, अगर मैं मालन लेत SC ने भरा हो या सारे category वाले लोगों ने भरा हो तो मैं एक आकड़ा मन लेता हूँ कि कम से कम सरकार के पास 1000 करोण रुपए के आसपास होना चाहिए जो उनके पास मार्च और अप्रेल 2019 के दोरान आया था मार्च अप्रेल 2019 बीते हुए लगबग एक साल होने जा रहा है फरवरी आने वाली है और exam की date का अभी भी कोई पता ने मेरा दिमाग तब खराब हुआ या मुझे गुसा तब आई जब कई सारे मेरे student जो मुझे पढ़ रहे थे वो ये कल कह रहे थे कि sir exam का पता ही नी चल रहा कि कब होगा क्या करे आत्मत्या कर ले क्या दोस्त कमचोर नहीं होना हम आत्मत्या नहीं करेंगे क्यों करेंगे भाई आत्मत्या हमारे जो 500 रुपए हैं दाइसो रुपए वो इन लोगों ने रखे हैं और एक हजार करोन रुपए इनके पास है और ये एक वेंडर डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं एक वेंडर इनको एक वेंडर नहीं मिलना जो एक्जाम कंड़क करा सके दारा 377 होता है एक दिन में आज जाता है एक दो करोन लोगों की जिंदगी का सवाल है यार दो करोन लोग इस आस में जुरे हुए है मैं जानता हूं कि दो करोन लोगों को वेंडर नहीं मिलेगी एक बैच शुरू होता है पर दूसरा बैच शुरू होता है पर तीसरा बैच शुरू होता है बैच खतम होने का नाम नहीं ले रहा है और नौकरी आने के नाम नहीं ले रही क्या आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं बनती है नेता जी मैं आप से ही कह रहा हूँ ये वीडियो इतना सेयर करना है कि नेता जी तब पहुंच जाए क्या आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं बनती है कि 2 करोण 41 लाग लुगों के उपर आप ध्यान दे ये संक्या आपके लिए माहिने नहीं रखती है और आपके लिए माहिने सिर्फ 137 अरब है मैं सिर्फ इसलिए बोलना हूँ क्योंकि एक हजार करों रुपए अगर आप उनको भी पाटनर सुरू करेंगे तो कई लोगों के जीवन सुदर जाएंगे और आपको क्या लगता है जिन्होंने ये 500 रुपए दिये वो बहुत अमीर घर से आते हैं उनके हम कुछ नहीं कर सकते हैं क्यों करते क्यों क्यों कर सकते हैं क्योंकि हम इससी कोई वजए है जिसी वज़ेसे आपी बहाना बना देते Bl injuries किमें वेंडर नहीं मिला अरे वेंडर नहीं मिला तो ये 500 International आपने कैसे डिसएड किये कि इक B 500 रुपए आएगा क्या वेंडर 500 रुपए से ज्यादा नहीं ले सकता आप से सिर्फ सोची समझी रणनीती है मार्च में आपको ये पैसा मिला है एक हजार करोन रुपए आपके बैक में पढ़ाये और आप एक वेंडर Não कर पारे एक हजार करोन रुपए बहुत होता है अप कहें हैं व आप 500 रुपे लिए आपने बोले कि इस दो वापस करेंगे कब वापस करेंगे इसका पता नहीं है आप सिर्फ वो सिर्फ बिजनिस कर रहे हो और यह से 1000 करोड रुपे को गुमा रहे हैं यह जनता का पैसा है और जनता जवाब मांगीगी आपसे दोस्त नेता जी आप भी द्याद से सुलिजे जो लोग भी यह वीडियो देख रहे हैं अगर उब मेरी बात सही लग रही हो या लग रही हो मेरी बात सही लग रही हो लेकिन बात है सच्ची मुझे गुसा इसलिए आता है क्योंकि मैं टीचर हूँ और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो मुझसे पढ़ते हैं और उनके अर्मानों को जब मैं घुटा हुआ देखता हूँ जब उनके चेहरों को मैं उदास देखता हूँ सिर्फ इस वज़े से कि सर समय बीटता जा रहा है और हमारी एनरजी जी हाँ आपके पास जो 65% युवा है उसमें से 2 करोण 41 लाक लोग अभी भी इस एक्जाम की त्यारी करें यह सिर्फ एक एक्जाम की बात है SST के साथ भी आपने यही किया था लोगों के एक एक साल आपने बरबात कर दिया उत्त-पेदेश में फेकंसी और लटकी जिस उम्र में उनकी एनरजी बढ़नी चाहिए आपको क्या लगता है? इतना हतोथ साहित यूवक आप लोग है तो आप उससे अच्छा काम करा पाओगे जो एक साल, दो साल तयारी कर कры कर आए होगा जिसके लिए नोकरी मिलना ना मिलना सब बराबर हो चुका होगा अरे कोई कोई प्लानिंग ही नहीं है यार बड़े-बड़े IES बैठे हो आप लो इतना सारा IES बरापड़ा है सब जिसको बहुत उची-उची पोस्ट है वो लो बढ़ियां गाड़ी से चल ले हैं बढ़ियां बंगले से गुम रहे हैं सारा सब कुछ उनका जीवन सुलब है उनको इनकी फिकर नहीं हो रही किसी को इनकी फिकर नहीं हो रही दो करोण लोगो माइगाड इतनी बड़ी जन संख्या है दो करोण कुछ कहने को नहीं कि अगर अपने दंपर आ जाएगी न तो आप परिशान हो जाओगा आपका सिष्टम मिल जाएगा पूरा बहुत बुरा है बहुत बुरा है भावु को मैं बहुत जादा बुरा है अभी के लिए इतनी रखता हूँ लेकिन उम्मीद करता हूँ कि मैंथेज आपको मिल गया होगा इस वीडियो को इतना ज़्यादा सेयर करिएगा इस सब के पास तर पहुंच जाए कास कर उन लोगे इस पास जो इस सिस्टम को चला रहे है थैंकियो सो मच बाबाए